लेक्चर फर्स्ट में हमने पारिस्थितिकी, पारिस्थितिक तंत्र के बारे में जो परिचय था, एक सामान्य परिचय, उसके बारे में जो जानकारी है वो प्राप्त की थी। इंट्रोडक्शन हमको मिला था कि क्या पारिस्थितिकी क्या है, इसके कौन-कौन से घटक हैं, पारिस्थितिक तंत्र क्या है, कैसे कार्य करता है, पारिस्थितिकी शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई, पारिस्थितिक शब्द सर्वप्रथम किसने उपयोग किया, किस वर्ष में उपयोग किया और उसकी परिभाषा, इन सब के संबंध में हमने कुछ सामान्य जो जानकारियाँ थी वो प्राप्त की थी। इसके पश्चात जो हमारा जो पारिस्थितिक है या पारिस्थितिक तंत्र है, इसके कई अन्य जो विभाग हैं, Divisions ऑफ Ecology, इसके बारे में हम आज लेक्चर सेकंड में जो है सामान्य जानकारियाँ जो हैं वो प्राप्त करेंगे। पारिस्थितिकी के जो विभाग हैं, Divisions ऑफ Ecology, वो मुख्यतः दो प्रकार के हैं। पहला है स्व पारिस्थितिकी, जिसे ऑटो Ecology के नाम से भी जाना जाता है, और दूसरा है सपारिस्थितिकी, जिसे साइन Ecology के नाम से जाना जाता है। जो स्व पारिस्थितिकी है, ऑटो Ecology, इसका मेन जो मोटिव और उद्देश्य और जो स्व पारिस्थितिकी है, इसमें हम जो जिन चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं वो ये है कि स्व पारिस्थितिकी के अंतर्गत एक ही जाति के, एक ही सिंगल जो स्पीसीज है, चाहे वो प्लांट्स की हो या एनिमल्स की हो, उस एक जाति, एक स्पीसीज के जो जीव हैं वे और उनके ऊपर जो उनके जैविक और अजैविक वातावरण का जो प्रभाव है वो पड़ता है, उन सब के पारस्परिक संबंधों का जो अध्ययन है, उस एक जाति के जीव और उस एक जाति के जीव या उस एक जाति के अंतर्गत जो भी जीव सम्मिलित किए गए हैं उनके ऊपर उसके बाह्य वातावरण, बाह्य वातावरण के भागों, जैविक घटक, अजैविक घटक, उनका क्या प्रभाव पड़ता है, उस जीव के साथ उनका क्या पारस्परिक संबंध है, इन सब चीज़ों का जो अध्ययन है वो इस स्व पारिस्थितिकी ऑटो Ecology के अंतर्गत किया जाता है। मुख्यतः जो जिन बातों का इसमें ध्यान रखा गया है, जिन बातों के संबंध में पारस्परिक संबंधों का जो अध्ययन किया जाता है, उनमें है एक जाति के जीवों के मध्य वृद्धि, पोषण, उनका जीवन चक्र इत्यादि। वृद्धि, कैसे वो जीव जो है उस एक जाति के जो जीवन में वृद्धि होती है, उनमें डेवलपमेंट होता है, वो विकास करते हैं, पोषण, किस प्रकार से वो पोषण प्राप्त करते हैं, उनका जीवन चक्र, लाइफ साइकिल कैसे चलता है, इन सब बातों का जो अध्ययन है वो स्व पारिस्थितिकी ऑटो Ecology के अंतर्गत किया जाता है। ऑटो Ecology में एक ही जाति के जीव या एक ही जाति में जो जितने भी जीव सम्मिलित हैं उस एक जाति के, उनके ऊपर जो उनके बाह्य वातावरण का प्रभाव पड़ता है, उनके संबंधों का अध्ययन। जो दूसरा विभाग है, second division of ecology, ecology का दूसरा विभाग, उसका नाम है संपारिस्थितिकी या साइन Ecology. जो साइन Ecology है, इसके अंतर्गत किसी एक विशेष वातावरण में रहने वाले जो विभिन्न जीव हैं, विभिन्न जीवों का जो समुदाय या कम्युनिटी है, उनकी जो अलग-अलग स्पीसीज हैं, एक या एक से अधिक जो जातियां हैं, उनके ऊपर जो उनके बाह्य वातावरण का जो प्रभाव पड़ रहा है जैविक और अजैविक घटकों का, उन सब बातों का जो अध्ययन है वो संपारिस्थितिकी या साइन Ecology के अंतर्गत किया जाता है। जिससे कि कुछ अंतर भी स्पष्ट हो गया है कि स्व पारिस्थितिकी ऑटो Ecology में एक ही जाति के और संपारिस्थितिकी साइन Ecology में एक या एक से अधिक जातियों के जीवों के ऊपर पड़ने वाला प्रभाव जैविक और अजैविक घटकों का, बाह्य वातावरण का। संपारिस्थितिकी जो साइन Ecology है, ये आगे चलकर और तीन भागों में डिवाइड हो जाती है या बंट जाती है। इसके ये तीन भाग हैं, समष्टि पारिस्थितिकी या पॉपुलेशन Ecology, दूसरा पारिस्थितिक तंत्र Ecology, Ecosystem Ecology, और तीसरा है समुदाय पारिस्थितिकी, कम्युनिटी Ecology. तो संपारिस्थितिकी है जो साइन Ecology, इसके तीन अन्य जो सब Divisions या उपविभाग वो हैं पॉपुलेशन Ecology, Ecosystem Ecology और कम्युनिटी Ecology. ये जो तीन उपविभाग सब Divisions हैं, इनमें जो पहला जिसके बारे में हमें पता चला कि पॉपुलेशन Ecology, समष्टि या जनसंख्या पारिस्थितिकी, इसके अंतर्गत एक क्षेत्र, एक प्रदेश या एक विशेष क्षेत्र में उपस्थित एक जाति के सभी जीवों द्वारा साथ-साथ रहने की प्रवृत्ति के कारण उनके बीच में जो पारस्परिक निर्भरता आती है उसका अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। पॉपुलेशन जो जनसंख्या है समष्टि के अध्ययन में उनके सदस्यों पर पड़ने वाला प्रभाव, खान-पान, वृद्धि, पोषण इत्यादि का अध्ययन भी इसी के अंतर्गत किया जाता है। एक पर्टिकुलर जो जनसंख्या है किसी एक जीव जाति की या एक पादप जाति की, उसका अध्ययन किया जाता है किसी एक जाति की जनसंख्या पर पड़ने वाले प्रभाव का। अतः एक ही वर्ग के सदस्यों के बीच आपसी संबंधों के अध्ययन को समष्टि पारिस्थितिकी कहते हैं। एक ही वर्ग के सदस्यों के बीच, जैसे कि कोई एक वृक्ष है बरगद का, तो काफ़ी सारे जो एक ही क्षेत्र में जो बरगद के वृक्ष हैं उनका आपस में क्या संबंध है, उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है। बरगद के अलावा अगर कोई आम का पेड़ है, नीम का पेड़ है या कोई जंतु है, हमने मान लिया कोई टाइगर है, बाघ किसी जंगल में, तो बाघ की जो जनसंख्या है, बाघ की जाति की जो जनसंख्या एक पर्टिकुलर क्षेत्र में है, एरिया में, तो वो कैसे निवास कर रहे हैं, उनके ऊपर किन किन जो घटक हैं उनका प्रभाव पड़ रहा है, इन सब चीज़ों का जो अध्ययन है वो समष्टि पारिस्थितिकी पॉपुलेशन Ecology में आता है। किसी एक ही जीव जाति या पादप जाति की एक विशेष क्षेत्र में उपस्थित जो जनसंख्या है उसके ऊपर पड़ने वाले प्रभावों का जो अध्ययन है वो समष्टि पारिस्थितिकी में किया जाता है। समष्टि पारिस्थितिकी जो एक है पॉपुलेशन Ecology, इसमें हम अलग-अलग अध्ययन भी कर सकते हैं। पहले बाघ का अध्ययन कर लें, फिर हाथी का अध्ययन कर लें, उसके बाद हम किसी अन्य जो जीव जाति है हिरण का अध्ययन कर लें, गायें, भैंस, बकरी, इनका अध्ययन भी हम अलग-अलग तौर पर किसी एक क्षेत्र विशेष के हिसाब से कर सकते हैं। इसी प्रकार से जो पेड़ पौधे हैं उनकी भी जो अलग-अलग स्पीसीज या जातियां हैं उनके बारे में जो अध्ययन है वो किया जा सकता है। इसके पश्चात ये हो गया पहला भाग समपारिस्थितिकी साइन Ecology के, जो साइन Ecology है समपारिस्थितिकी, इसका जो पहला उपविभाग या सब डिवीजन था समष्टि पारिस्थितिकी पॉपुलेशन Ecology. इसके बाद इसका दूसरा भाग है पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिकी Ecosystem Ecology. इसके अंतर्गत पारिस्थितिकी का जो संबंध है वो पारिस्थितिक तंत्र के जैविक या अजैविक घटकों के बीच जो ऊर्जा एवं पोषण पदार्थों के चक्रण से होता है। इसके अध्ययन से सभी सजीवों के बीच में पोषण संबंधी समानता एवं असमानता तथा जीवन के लिए उपयोग की जाने वाली ऊर्जा के विभिन्न रूपों का पता चलता है। जो दूसरा उपविभाग है सेकंड सब डिवीज़न समपारिस्थितिकी की, इसके अंतर्गत जो जैविक और अजैविक घटक हैं उनमें जो विभिन्न प्रकार के जो साइकिल्स चक्र चलते हैं, पोषण चक्कर, ऊर्जा के विभिन्न चक्र, जल चक्र, कार्बन चक्र, नाइट्रोजन साइकिल, ये जितने भी जो साइकिल्स हैं इनका अध्ययन, इनका क्या प्रभाव है, इन सब चीज़ों का पता हमें इससे चलता है। पोषण सही प्राप्त हो रहा है या नहीं हो रहा, पोषण संबंधी जो समानताएं या असमानताएं हैं इनके बारे में भी हम पता लगा सकते हैं। पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिकी में, यानी कि पूरा जो पारिस्थितिक तंत्र में किस प्रकार से ऊर्जा का जो चक्कर है, एनर्जी फ्लो है, इसका जो साइकिल है, पोषण किस प्रकार से प्राप्त हो रहा है, इसके बारे में हम पता लगा सकते हैं। तीसरा और अंतिम भाग है समुदाय पारिस्थितिकी। जो सब डिवीजन थर्ड है वो है समुदाय पारिस्थितिकी, कम्युनिटी Ecology, समुदाय पारिस्थितिकी। समुदाय पारिस्थितिकी में विभिन्न जातियों, एक या एक से अधिक जीव या पादप जातियों के सदस्यों के बीच आपस में परस्पर निर्भरता की प्रवृत्ति, उनके अंतर्गत विविधता एवं उसके कारणों का पता चलता है। विभिन्न समुदायों के बीच में परस्पर आपस में संबंध, परस्पर क्रिया एवं परिवर्तनों का भी अध्ययन किया जा सकता है। अर्थात जो समष्टि पारिस्थितिकी थी, पॉपुलेशन Ecology, उसमें हम एक जीव जाति की जनसंख्या, एक पादप जाति की जनसंख्या का अध्ययन कर रहे थे, उनके ऊपर पड़ने वाले प्रभावों का। पारिस्थितिक तंत्र, पारिस्थितिकी जो था, ecosystem Ecology, इसमें जो जैविक और अजैविक घटक क्या हैं, कैसे वो कार्य करते हैं, कैसे पोषण प्राप्त होता है, कौन-कौन से साइकिल्स हैं, कैसे चक्रण संभव होता है, किस प्रकार से उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता है, एनर्जी होता है, एनर्जी फ्लो इन ecosystem, इन सब बातों का अध्ययन पारिस्थितिक तंत्र पारिस्थितिकी में किया जाता है। और जो तीसरा है समुदाय पारिस्थितिकी, जैसा कि इसके नाम से ही हमें पता चलता है, समुदाय यानी कि कम्युनिटी, इसमें हम संपूर्ण जो समुदाय है, एक समुदाय में रहने वाले अलग-अलग जाति के अलग-अलग जीवों और वो किस प्रकार से आपस में सामंजस्य स्थापित करते हैं, किस प्रकार से एक ही जगह में, एक पर्टिकुलर क्षेत्र में, एक विशेष क्षेत्र में एक जाति या एक से अधिक जातियों के अलग-अलग जीव किस प्रकार से साथ रहते हैं। जैसे एक ही क्षेत्र में बरगद का भी पेड़ है, उसी क्षेत्र में नीम का भी है, आक, धतूरा, फूल, इसी प्रकार से जंगलों में विभिन्न प्रकार के जीव जंतु जैसे कि बंदर, शेर, भेड़िए, चीते, हाथी, ये इत्यादि एक ही क्षेत्र में किस प्रकार से रहते हैं और आपस में किस प्रकार से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, किस प्रकार से आवश्यक पदार्थों का आदान प्रदान उनके मध्य होता है, परिवर्तन होते हैं, इन सब का अध्ययन समुदाय पारिस्थितिकी के अंतर्गत, कम्युनिटी Ecology के अंतर्गत किया जाता है। तो ये थे पारिस्थितिकी के विभाग। जो पारिस्थितिकी है Ecology, इसका हमारे जीवन में विशेष महत्व है, जिससे कि कई सारे इसके जो प्रभाव हैं पारिस्थितिकी के, वो हमें हमारे सामान्य जीवन में देखने को मिलते हैं।
जिसे कि हम पारिस्थितिकी का महत्व, इम्पोर्टेंस ऑफ Ecology भी कहते हैं। पारिस्थितिकी की जो इम्पोर्टेंस है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्रत्येक क्षेत्र में पारिस्थितिकी का, Ecology का अपना अपना प्रभाव है, चाहे तो फसलों की उपज वृद्धि में हो, मृदा उर्वरक क्षमता वृद्धि में हो, शुष्क क्षेत्रों में फसल उत्पादन में हो, अर्थात crop production in dry areas, increase in crop yield, conservation of soil fertility, increase on fruit production यानी कि फलों के उत्पादन में वृद्धि, ये सब जो हैं कुछ इसके महत्व हैं Ecology के। किस प्रकार से फसलों का एक हम अच्छा जो उत्पादन है वो कर सकते हैं। ये तो था पेड़ पौधों से संबंधित। इसी प्रकार से जीव जंतुओं के जीवन पर भी Ecology का प्रभाव उनके वृद्धि में, शारीरिक वृद्धि में, प्रजनन में, पोषण में देखा गया है, जिसका कि एक महत्वपूर्ण प्रभाव उनके संपूर्ण जीवन चक्र पर पड़ता है। किस प्रकार से वो आवश्यक पदार्थों की जो प्राप्ति है वो पर्यावरण से, प्रकृति से कर सकते हैं, किस प्रकार से उनका जीवन चक्र चलता है, पोषण से उनके शरीर में वृद्धि होती है, शरीर के जो आवश्यक अंग हैं, हमारे शरीर के जो भाग हैं, वो किस प्रकार से कार्य करते हैं, भोजन को ग्रहण करने से उन्हें ऊर्जा मिलती है और ऊर्जा का उपयोग वो अपने दैनिक जीवन के कार्यों को करने में करते हैं। तो ये सब जो महत्व है ये पारिस्थितिकी का है। पारिस्थितिकी के बाद आता है पारिस्थितिक तंत्र, ecosystem. जो पारिस्थितिक तंत्र है उसका एक अपना विशेष अलग से महत्व है। जो पारिस्थितिक तंत्र शब्द है ecosystem, इसका सर्वप्रथम प्रयोग ए जी टेंसले ने 1935 में किया था। ए जी टेंसले का पूर्ण नाम है आर्थर जॉर्ज टेंसले। इन्होंने पारिस्थितिक तंत्र का जो शब्द है वर्ड, उसका सर्वप्रथम उपयोग किया था। इन्होंने बताया था कि जो जीवधारी, जो समस्त प्राणी और उनका जो समुदाय है, जिस क्षेत्र में वो रह रहे हैं, उस क्षेत्र के जो जैविक या अजैविक घटक हैं वो उन जीवधारियों और उन जीवधारियों के समुदाय को प्रभावित करते हैं। प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जैविक या अजैविक घटक किसी क्षेत्र विशेष में निवास करने वाले प्राणियों और उनके समुदाय को प्रभावित करते हैं, जिससे कि किसी क्षेत्र विशेष में कार्य करने वाले वे जैविक और अजैविक घटकों का और उनके अंशों का जो संपूर्ण योग है, किसी क्षेत्र में कार्य करने वाले जैविक एवं अजैविक अंशों का संपूर्ण योग पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है। A functional system formed by communities and their environment is called ecosystem.
Ecosystem word first used और written as by the A G Tansley, Arthur George Tansley ने इसका प्रयोग किया। आर्थर जॉर्ज टेंसले के अलावा भी कई ऐसे वैज्ञानिक हुए हैं जिन्होंने पारिस्थितिक तंत्र शब्द का प्रयोग किया और अपनी परिभाषाएं दी। जैसे कि क्लार्क ने उन्नीस सौ चौपन में पारिस्थितिक तंत्र को समझाते हुए बताया था कि पारिस्थितिक तंत्र वातावरण तथा समुदाय की क्रियात्मक समक्रिया है। इसके अलावा ओडम ने उन्नीस सौ इकहत्तर में भी पारिस्थितिक तंत्र को समझाते हुए अपनी एक विवेचना प्रस्तुत की। The ecosystem is the basic functional unit of organisms and their environment interacting with each other and within their own components. अर्थात पारिस्थितिक तंत्र मूल क्रियात्मक इकाई है जिसमें जीवीय तथा अजीवीय वातावरण सम्मिलित है, जो परस्पर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, जिससे ऊर्जा प्रवाह तंत्र में निश्चित एवं स्पष्ट जीवीय विविधता का चक्र बनता है। कुल मिला के हम यह कह सकते हैं कि प्रकृति में कोई भी जीवधारी एवं उनका समुदाय अकेला रहकर कार्य नहीं कर सकता, बल्कि प्रकृति में पाए जाने वाले संपूर्ण जीव जंतु, पेड़ पौधे एक साथ मिलकर कार्य करते हैं तथा एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं। इसी कारण से जीवधारी एवं उनके समुदाय पर जैविक और अजैविक घटकों का प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता रहता है। ये एक दूसरे को प्रभावित करते रहते हैं, जिससे कि पारिस्थितिक तंत्र की रचना हुई। पारिस्थितिक तंत्र में जैविक और अजैविक दोनों घटक सम्मिलित किए जाते हैं, जिनके बारे में हमने कुछ जानकारी लेक्चर फर्स्ट में प्राप्त की थी। किसी क्षेत्र विशेष में कार्य करने वाले जैविक एवं अजैविक अंशों का संपूर्ण योग पारिस्थितिक तंत्र है। मुख्यतः पारिस्थितिक तंत्र सर्वप्रथम पुनः दोहराते हैं कि एजी टेंसले ने इसका उपयोग किया और एजी टेंसले ने ही इसके बारे में जो इसकी परिभाषा थी सर्वप्रथम वो प्रस्तुत की थी। और एजी टेंसले ने जो अपनी परिभाषा प्रस्तुत की थी उसमें उन्होंने बताया था कि किसी क्षेत्र विशेष में कार्यरत जैविक एवं अजैविक अंशों का पूर्ण योग ही पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है।